कि मैं कि जुबान से आपका शुक्रिया दा करूं शेड़ साथ आप तो फरिष्टा है अरे नहीं फदल दिये हमें एक अच्छे इंसान ही बन जाए तो बहुत बड़ी बात है अच्छा मैं चलता हूँ अच्छा मैं चाजरी अक्पर शाबाद तुम यहां हाँ एक प्राना इसाथ चुकाना है मैं समझा नहीं उन दूनों मैं बहुत छोटा था जब तुम्हारे बाप ने मेरे बाप को कदल कर दिया था याद है या भूल चुके हो मुझे जात है मगर मगर अदालत पे उसे बड़ी कर दिया था और उसी रोज मैंने अपने बाप की खबर पर जाकर कसम खाई थी कि मैं उनकी मौत का बद्ला लूँगा आज उनकी परसी है और मैं उनकी रूप का सवाब पहुचाना चाहता हूँ वो कैसे तुम्हारे खुन बागर मैंने तुम्हारे खांदान का नावनुशान मिटानी कसम खा रखी है और अब तुम्हारे किलोते बेटे को तुम्हारे सोयम वारे दिन कतल करूँगा मन्शी जी ये सामने वाली जमीन अगली फदल के लिए फदल दीर को दे रही बड़ा गरीब है विचारा जी अच्छा वाल के सर्टाज मेरे खुदा ये क्या हो गया ये क्या हो गया सर्टाज ये क्या हो गया मन्शी जी किसी डॉक्टर को लेकर आओ अभी राइमार्ग देखा नहीं बाद खोर से सुना बड़ी मुश्कित से सांसे ले लेकर यहां तक पहुंचाओ शाबास ने मुझे कोली बार दिया है शाबास नहीं उसने पुरानी दुश्वनी का बदला ले लिया है उसने किसम खाई है मेरे बच्चे को बच्चिन्दा नहीं चोड़ेगा नहीं मेरे बच्चे को बचाना तुम्हारा फर्ज है उसके इभातत करना तुम्हारा काम है तुम्हारा काम है तुम्हारा काम है तुम्हारा काम है शावास खान ने मेरे बच्चे को खत्ल करने की दूंकी दी है मगर शावास खान जेल में है और वो इस दफ़ा कनून की गृष्ट चे नहीं बस सकी गए हम पूछते हैं हमारी जमान अट अब क्या हुआ कल तरीख है लेकन आपके खिलाफ को यहने गवाई पेश हो गया तो मश्कुल हो जाएगी रहे फिकर ने करो वकील साहब हमारे खिलाफ गवाई देने वाला अभी इस गवाई में पैदा नहीं हुआ मार्कें मार्कें क्या बात है पर्णों इतने परिशान क्यों हो शैवास खांकी जमानत हो गई है गातिल की जमानत? यह कैसे हो सकता है? गाउं के किसी आदमी ने उसके खिलाफ गवाई नहीं थी वो जील से रहा होकर आज ही गाउं पहुच रहा है मेरे ख़दा अब क्या होगा? जागीर्दार में तो मेरे बच्चे को जान से मारने की इसका रखे है मेरे जीता जी मुन्हे पर कोई आच नहीं आएगी मुझे तुम्हारी वफदारी पर नाज से फखरो मगर अपनी प्रिसमत पर भरोसा नहीं तो ऐसे करो मन्य को लेकर कहीं दूर चले जाओ आप कैसी बातें करती हैं मालकेन इतनी दौाओं के बाद तो खुदा ने आपके गोध परी है आप माँ होकर मन्य को कैसे जुदा करेंगी अगर चलने हैं तो आए हम सब चलते हैं नहीं फखरो, मैं साथ हुई तो वो मुझे तलाश करते हुए मेरे बच्चे तक पहुंच जाएंगे उसकी सरामती इसी में है कि वो मुझ से दूर चला जाए लेकिन मैं उसे लेकर जाओंगा कहुँ कहीं भी ले जाओ किसी मस्जद के तहलीज पर डाल देना किसी यतीम खाने में दाखी करा देना वो मुझ से दूर सही जिन्दा तो रहेगा जल्दी करो फखरो, जाने की तैयारी करो वो जालिम आते ही होगा अपना गम तुझको बताओं कैसे अपना गम तुझको बताओं कैसे मेरे बेटे तुझे मालूम नहीं कितनी मजबूर हुने जुल्म को रोकना मेरे ये दुशवार सही जुल्म से तुझको बचाना तो मगर मुंकिन जे गुरमा से तुझे रहना होगा ये से तम भी तुझे सहना होगा आपना गम तुझको डिखाँ कैसे अपना गम तुझको बताओं कैसे आपना गम तुझको बताओं कैसे अपनी मंता को कलेजे ने मचलने दूंगी मैं तुझे दर्द के शुनोनी नजलनी दूंगी जा मेरे लाद अबर लाद हसमाने तुझे का कर रही हूँ मैं नसर्पों के हवाले तुझे को कर रही है अबर रही है है एपिआ है झीए नहीं, एपिएल में है, हुआ है, हुआ है झीए जए नहीं है झीए झीए हुआ हुआ है बाल दो घुरफ और अजय बाल अजय होग और वह दोगार अजय हो सकता देसे हैं हुई हैं। छार्वार करते हैं है किसे फूंबुरा है अपने बेटी को अरे बेगम मैं आप से कहतो चुका हूं कि मेरी उससे बात हो चुकी है सची क्या करा उसने कब आ रहा बता के क्योंने अरे आज आएगा इसी में बढ़ा ने क्या बात है आप भी खमाल करते हैं तीन दिन के लिए कैसर गया था है फिरे पाइक दिन हो गया है मेरे दिल में तरह तरह के वस्ता से पैदा हो रहा है अरे बेकम रेल का टिकिट नहीं मिला था इसलिए नहीं आ सका और तुम तो जानती हो काम से कराजी गया है कोई सैन करने छांगा मांग मां बनकर रह गई है तुम्हारी एक पल की जुदाई बरदाश्ट नहीं कर सकती है इसलिए आइंदा जब कभी भी तुम्चाओ चाहे निजी काम से चाहे सरकारी काम से अपनी मां को अपने साथ ही ले जाए को मैंने भी यह सोचाए रह दी अब कि मुझे अंदाजा हो गया क्या है कि मैं मा के बगार एक दिन भी नहीं रसे है अरे कल इस लाटी को संभाल लो कहीं तुम्हारे गम में इसके दूटुक्री नहीं हो जाएं हां हां जैसे आपको तो रहत की फिकर ही नहीं थी सुंगा बेटा इंकी बातें से अब पूछो तो इंसे हरा तुमारी तस्व टैडी आप अरही नहीं बेटा बस वो तो यूजी आप देखो ना वो तुम्हे कमाल करती हुजी टैडी है जानता हूं मात्री कह रही है मैं भी कितना खुशनसी हूं टैडी मुंची अल्ला रखा तुमको अल्ला रखे तुम्हारी आँखे तो ठीक है ना बाबा अब दिलकुल ठीक है अब मेरी बेगम कहती है अब मेरी याखे हेमा माली से मिलती है सब के वजाए ना खिंता अड़े तुम्हारी याखे तो आपस में नहीं मिलती तो हेमा माली से वरी क्या मिलेंगी मले बस दुवारा भी खोषकू सब्सक्राइब मेरी याखे तो आपको कैसे आगया अभी आराम से आते दो चार दिन और कराची मेह शिश्रत करते हमारे माल पर मैं शर्मिंदा हूं सर उदसल इंटर्व्यू का काम तो एक ही दिन में खत्म हो गया था लेक्ट मैंने सोचा कि कराची आया हूं तो क्यों आपके लिए हैदराबाद सिंद की पल्ला मश्ली लेता चलू पल्ला सुभान अल्ला अडे बाबा हमकू क्या बताता है हम तो हज कुछा अग्ला नहीं है हम तो हदराबाद कोटडी सिंद का पल्ला भुलाई नहीं सकता क्योंकि मैं खुद कोट भी का रहने वाला हूँ, यहाँ खुदा का फजवा करा हूँ, सब कुछ है, अब आ भी अच्छा है, अड़ पानी भी सुभान आला, लेकिन पला नहीं है तो कुछ भी नहीं है, किदर है मेरा पला, वो सर रास्ते में दोस्त खा गए है, दोस्त खा गए, अड़ दोस्त तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया, खाम खाम मेरे मूँ में, पानी आया, मैं देखता हूँ, जब भी मुझे गुस आता है, तुम सिंदिका कोई न कोई जिकर करके, मेरा गुस है ठता करते, मगर अब नहीं चलेगा, काम की बात करो, आत्वार सर पड़ा गया, फीच करो, बाहर निकरो, कुछ कोशच करो, कुछ महजच करो, पाकिस्तान के एक एक घर में तुमको कहानी मिलेगी कॉछ मुझें आप दो, करो, क्या आपको कोई इत्राज, बहला हम इत्राज करने वाले कौन है, हमारा जिमंद से सिर्फ एक ही काुछ द्राज मैं हिवाधित पीड़ के सब्सक्राइब Oh पोच्ते हां ह atac, या चक कर चला राखा है पमन्म hierarchy सब्सक्राद का हुए सहीलों के घर जो, महां भी तुम साथ इसमें हमारा कोई कसूर ने है बीबी जी ये तो बड़ी बेगम सहबा का होडर है हाँ बीबी जी, इसे में आपकी बलाई और आपका इराम है आखर आप भी इंसान है, आपके भी जजबाद मुझे नहीं चाहिए ऐसा आपका, तुम तीनों ने मिलकर मेरा जीना हाराम कर दिया है सहीलियों ने मुझसे मिलना छोड़ दिया है, सब मेरा मजाख उडाते है बीबी जी मजाख तो है ये उनाने वाली चीज, इसमें मेरा क्या कसूर है अकर मैं भी इन्वानू, मेरे भी जजबाद भार में कैये तुम्हारे जजबाद देखो, मैंने बहार जाने का प्रोग्रम कैंसल कर दिया शुक्रिया खुदा के लिए चल जाओ यहां से तुम से कहने है चलो दभा हो यह सब के सब तुम तीनों को मजा न चखाया तुम मेरा नाम भी साइगा नहीं मुंशी जी, मोटू आज आवद है आज आवद है आज मैंने अपनी हाथों से तुम लोगों के लिए चाय बनाई है इस महरबानी की कोई खास वज़े कहीं यह चाय आप हमें बतो दिश्वत तो नहीं पिला रही है अरे नहीं भाई असल में काफी सोचने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुची हूँ कि जब इस कामें रहना ही है तो फिर मिल विलकर कीमा रही है बिल्कुल एक वो चाय बेगा शाय आपने आखर अंबील खाने हमारे भी से सुआथ है बिल्कुल बिल्कुल क्यों नहीं बिल्कुल झाल अब कहां जा रहे हैं इतने जल्दे भी जा है माप कीजिए कि मेगम साहबा आपने बहुत जरूरी काम याद आगिया मोजो आफ तुम कहां जा रहे हैं बीबी जी अखर मेरे भी जबात है और ये जबात अलकरीब बहार आने वादे आप कि अवल सावे है और ये ख़िया नही है कि यान जर कि यदेए हैं जिए सुए गदोर्तius कारीघ ić कार समय मोजर आप गए है कार वडोर कि वड़ दी आगिया हसीना, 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 साइरा, तुम यहाँ, घर से भाग कर आई हो तेरे पास, मेरे मुनाजिब मेरा पीछा कर रहा है और वो आपे नीचे चाल रहा है ऐसा करो यह मेरा ड्रस पहर लोगा इस अथ में पहचान नहीं सकेंगे प्लीज जो देखो ला मैं सूजी गंजालवस हीरे अब तक मेरे पास नहीं पहुचे मैं आपको बता चूँ क्यों बॉस डेविड ने वो हीरे मुझे नहीं दिये जूट हीरे लेने में खुद आ रहा हूँ और भागने की कोशिश पत करता हूँ मैं तुवारे बहुत करीब हूँ और मेरे आदमी ने तुवारे फ्लैक को चारो तरह से घेर रखा है मिस सुज गंदालवस मैं सच करें तुम हमारे सब चीटिंग नहीं कर सकता मैं.. मैं सच करती हूँ बॉस वो हीरे तुभारे पास नहीं है मेरे सच और तुभारे जूट का अभी पता चल जाएगा हीरे तो यहां नहीं है बॉस हम दुनिया पर से फ्रॉड करते हैं मिस सुजी अब हमसे कोई फ्रॉड करें यह हमसे बरदाश्ट नहीं हो सकता अगर तुम्हे अपनी जिंदगी अजीजा है तो हीरे मेरे हमाले कर दो वरना मैं सिर्फ तीन गिरूँगा एक तो तीन तो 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 शाट द्रियन तो मैंने कर दी मगर जे रजिया कहां मर गई जहां भी जान गोर गोर के देखे सारे लोग के रजिया खस गई जूदों ने के रजिया खस गई गंडों ने के यह कराया कुछ नहीं किर भी लग के जान लको रो के रजिया खस की खंडों ने के रजिया खस की खंडों ने थाने दार जी क्या बतलाओ, मैं हु बड़ी गुथियारी नानेदार जी क्या बतला ने हुँ बड़ी दुखियारी इन राहों में फिरू में बोलो कब तक मारी मारी पान के सीना यहाँ पे घूमे घूंडे चोर चक्के हम जैसे मजबूरों को खाने पड़ते हैं धक्के हर रबा की इंसाफ तरा यह बेदर दी वर्दी बाला हाल पुछे मेरा हर रबा की इंसाफ तरा हर रबा की इंसाफ तरा खातुम बुरा ना मनाना दरसल बात यह है मैं असली नहीं नकली ठानेदार हूं कोई मौला जट है यहां जो मेर बचा है जान के रजिया फस गई गुंडों में के रजिया फस गई गुंडों में करण मेला जहराग आसे तरहल समयित आपकर अधिडक pitcher देखाने ही था बहने है ऊफने प्यूल ज़ो दिखाया था होननी है जो walks करा दो मेलादश दियो है कितनी जालिम, तबा मेरी खुदाया तेरी मूच्छा के सदके ये दिल दिवाना, वो मेरी गुलखाना मेरे गुल खाना कोई डारे तुर सेफ खोचे मारा चोड़ो एतना मज़दार शाट चल रहा ता खामार को कट करवाया बेदर बखता खोचे हमारा फिल्म का एरोई खो यास्मिन खान है ये लड़की ना ये खोचे क्या परक पड़ता है ये हमारा एरोई आज से और ये कैसी हो सकता है ये हो सकता है आज से यास्मिन खान कट और ये हमारी फिल्म का एरोई जादा मज़दार है एकदम पताखार है ओ खाना खराब तुम इदर मुखबत करती है उदर अमारा माल दोनत बरबाद होती है खराब का बच्चा हमको गालिया देता है तो सोर दरेंग शाहा कसम पो खुदे पदेता माच्चा दूल्दा माच्चा बसता ना अला का बंदली रावाला समा दूपकर वालर्ज और अला मखूशाब आए नशाकरीदा से चल पिशे वाला शाबसा वाल्ला की सुदा मना बच्ची राव सर एक बात पुछता हूँ जल्ली पुछ अपने बाच्टाएमी जल्ली पुछ ये आप गड़ी पिस्तोल की बाहर निकालते रहती है अरे मेना परस्टाल माम ला तू को रावा पुछता वाला समसुद्दीन सर शम्शुद्दीन अरे समसुद्दीन तो बोलना हूँ एक अपना जिंदगी का राज बता तो शम्शुद्दीन तो ये पिस्तोल ना कभी-कभी अड़ी करता है फज जाता है अप उन इसकी रेसुद करता है समझ गया और ये बाद है ना जी बानी जाना की बिल्कुल अंडस्टूड रही है पानी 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 तो परे उसका रेपोर्ट बीदा ही होता है कमान इस्पाजी इनस्पेक्टर साहब वो मेरी सेली है न हसीना मै वो चोग्री को नहीं जानता जी नहीं वो ग्रोव डाकम का चक्कर है नहीं स्मगलर स्मगलिन नहीं पर तो आपका स्लीप ऑच सकता है नहीं स्वेक्टर साहब किसीन उसको पताल कर दिया ।ो पहले को नहीं सुलता क्यों कै transformative मै मैंसा बीक वादाइव एक मिर्ट मैंसा वोma बो लो इनस्पेक्टर चैयली नहीं क्या कैसा भी नहीं मुझ्यम को बात तो झाई! बात का agree है? लिअ एयुल्या बता हूं चेक स्काट पनीषर पीला पलाव्स और गल्यमे लाल रूमाल मंहहह ठीक है राज इसमने करने hope मत फिर्शर पता हूं चेक स्काट पीला पनीषर हूं गल्यमे लाल रूमाल वो हो थुम्हो मैं? मैं अही आए है हैंड़अ, हैंड़व हैंड़व मैं मुगे लेगा है गंप्रगा लेदर में रखदा ले अदर ऑपला के सफ़ ना मेड़ा था एंश्पेक्टर शाफ मैं सच कहए हूँ मैंने को कतल नहीं किया मैं तिल्या कदर की रिपोर्ट लिखाने आए थी इन एक्सपेक्टर चारली को चक्कर देना बहुत मुश्किल काम है में में साप पहले कदल करते है फिर कदल की रिपोर्ट लिखाने थाले में आती है कानून की नजरों में बुरा दा शजरों मेंने तुर्ड इनिसरी में इने के बाड़ किसे छाहो! तर रिपोर्ट साव्डिकन है वाल, उन्देखना रिपोर्टिक है पारिएमों ते तरी में आपक्षा Calum तो आप कमाल है, पूछती कैसे, आप तो उस वक्त गारी में तेही नहीं है तो फिर आप आप आगे बैठ जाएं तेंक यू आपके हातों में हद करी, करिया आप जेल वेल से तो नहीं भागी है जी नहीं, जी नहीं, जी एक मज़ाख है जी मज़ाख है तरह सल, हम लोग जोड सिफाई खेल रहते, मेरे साथ ही मुझे जोड कर भाग गये तेहने सुलोग, क्या नम है आपका अपना शायदा अभी तो आपने का वो बुल पहराल शायदा बुल बदाँ, आपके हातों में हद कर ये पुलीस ने देख ली तो आपको बाकि गरफ़तार कर लेगी मेरा भी यही क्याल है आप मुझे अपने घर ले जालियो ना, please मैं आपको अपने घर क्यों ले चलिए? यह हाथकरी खोले कि ले? हाथ तोनी चीखीजे अब को देख लेगा तो यही हाथकरी मेरे हाथों में पड़ जाएगी चलियो, बैठ जाएगी, बर्के लेजाएगी तुम इसका मने मेर, मैं कुछी इस ढूंके लाता क्या कर रहे हो? यह चुरी? अब चुरी, हाँ हाँ माँ चुरी दरसल मेरे ब्रीफ केस का ताहा फंकिया उसे खोलने के लिए चुरी अच्छी यह चुरी से क्या होगा? मालूम होता है आपने पहले किसी की हथकरी नहीं दोरी कोई आरी या हथवरा लाईए देखे देखे यह घर है किसी लोहार या कबाडिया की दुकार नहीं है और आपकी इतला के लिए मैं सहाफ ही हूँ कोई लुच्चा यह लफंगा नहीं जो मुझे हथकरिया खोल लियाती हूँ समझें आप फिर भी मन देखता हूँ तो घर में जुली मशीन पड़ी है उसने को लोफंगा वेरी गुड़ आईजी तुम मां ब्रीफ केस लड़की बेगुना हथकरी मफ्रूर का दी जी नहीं मेरे ने परवीन है मैरे अच्छे घराने से तालुक रखती हूँ तो फिर तुम्हेरे हाथ में यह हथकरी कैसे आई हाथकरी यह मजाख है तक देखा आप से क्या परदा बटवा लालदी ने चुराय था इनस्पेक्टर ने उसके दोके में मुझे पकल लिया हम बीना एक अमजोर होगी इनस्पेक्टर की वनना मर्द के दोके में औरत को गिरफतार ना करता बस जी यही तो अंधेर है जो अमलाल दिन में क्या पकरी गई परवीन मगर तुमने तो मुझे अपना नाम शायदा बताया था शायदा ना आदा नान बताया था ना पुरा नान तो शायदा परवीन है और वो जो तुमने घुल बदन मुझे नाम बताया था वो किसका है वो मुझे घरवाले कहते है थैयर से रात बेटा जड़ा इदर आके मेरी बास सुनो कोई और नाम हो तो वो भी आत कर ले ना बेटा यह लड़की मुझे कुछ गर्बर लगती है ऐसा करो इसे किसी थाने में छोड़ाओ यह ना इसके वज़े से तुम किसी उसी बच में फच जाओ किस आव चले सायर को कहाँ थाने ने जो में चलो मैं चलो मैं चलो पहले तुम्हे मेरी दर्द पर दास्तान सुननी होगी सुनाओ मेरा नाम सल्मा है महार अभी तो तुमने वो मैंने जूट बोला था मैं घर से भागी हुए एक पद्दसीब लड़की हूँ रहत साब मेरी सौTeli माम सत्र साला बोड़ी से मेरी शादी कराना चाहती थी सत्र साला बोड़े से हाँ स्री बुड़ा नहीं बहाँगा है शुकर का मरीज है छुआ खेलता है शायत पीता है बयरी साथ मुझे तुमसे हमधर्दी है हम दर्दे होती तो मुझे जेल क्यों ले जाते ठीक है ले चलो मैं सुना तो मगर इतना याद रखना मेरी आरजों का हून तुम्हारी कर्दन पर होगा हशर के दिन मैं तुम्हारा गिरबान पक्रूँगा लेकिन मेरा गिरबान क्यों पकड़ोगी तुम चाती क्या हो प्लीज इस से निजा दिला दो ठीक है बैठो तुम ठीक यू तीनो काका आपी का नाम है जी हमरा ही नाम है फर्मा सुना ये लोहा काटने में दूर दूर तक आपका कोई जवाब नहीं है अल्ला की महरवानी है हमारा एक छुटा सा काम कीजिगा जरूर कर देंगे वो ये हतकरी काट तोबा तोबा हतकरी कार देंगे अरे मियाँ जाओ नहीं जो थाने में रिपर्ट करवा देंगे तेनो काका ये बेचारी बड़ी मजलूम लड़की है दरसल इसके माबाब इसकी शादी एक सतर साला बुड़े से कराने चाहते हैं देखें ना कितना बड़ा जुल्म है इस पर जुल्म की कौन से बात है क्या बुढ़ों के अर्मान नहीं होते जजबात नहीं होते आप छुपाने से कोई फाइदा नहीं है रात साप इन्हें सची बात बता दोना चाहिए कौन सी सची बात दिनु काका मेरा नम सुरयया है बच्पन में मुझे फिरोज नमें एक शक्स दालपा कर लिया था जबान होई उस जालिम ने मुझे पुद्ली बाई के हाथों फरुक्त कर दिया पुद्ली बाई ने मुझे द्वाई बनाना चाहा मैंने इंकार कर दिया तो उसने मुझे मार मार के लहों लुहान कर दिया मेरे सामने एक ही रास्ता था दिनु का का खुंगरू यह हद करी मत कातो यह हद करी मैं पुतली भाई के महाँ चली जाओंगी आरजों का खुन होता है होने दो इस्जत में लाम होती है होने दो नहीं, ऐसा कभी नहीं होगा बेटी ठायर जाओ, मैं अभी बड़ा अटो आले कर आता हूँ बड़ी शांदार अदागारी करती हो तुम्हे तो एक फिल्म बंड़ी, उसमें टाइडल रोल अदा करना चाहिए कौन सी फिल्म? जोड तोड दी मल का लियोस्ताइब बढ़ शुक्रिया बढ़ी बात नहीं बेट चली शुक्रिया, बात बात शुक्रिया कौन है लोगा? यह यह वो पुथली बाई की चमचे परहब जाओ, अब मुरे से बचाओ लागा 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 जाए तो मिस्टर पेटू, मैं सब्तर का मालक हूँ कोई चपरादी नहीं जा तुम्हारे ज़दबात में बहेचाओ क्या प्राब्लम है सर? एक हो तो बुधाओ, मैं तो पहले यह अख़बार निकालकर अदाम में फस गया हूँ यह लोग फिरी फंड में गुमशुदिकी का इस्तियार छपवाना चाहते हैं तुम्ही बुधाओ बला मैं कैसे चापूँ इसमें हर्जी क्या है सर? अब मुझे पूरा यकीन है सर, अगर हमारा अखवाद महरान सच्सी पुन्नो के जमाने में होता तो वो दोनों एक दूसरे से कभी जुदाना होते है घुडाडे, यह तुमने क्या याद दिला दिया, पुन्नों मेरी ब्रादरी का था पेरे पवन्दी सान, चवन्दी सान, तहीं वन्रात बंभोर में, ओलाड रहीं वन्रात बंभोर में भाई, तुम इन लोगों का मसला हल कर दो, जो यह चाहते हैं कर दो, दो दिल मिलेंगे, घड में घड, मेरे को सवाब तो मिलेंगा न? मुफ तुमें चाहब दो, फोकट में चाहब दो, यह लोगों को खुश हो जाए, मेरा क्या है? ठीक है सर, ठीक है, हाँ भई, कौन खो गया आप लोगों का? हमारी मालकन बच्ची की क्या उमर? तेइस साल, माशालला अच्छा, वो ठाने में रिपोर्ट दच कराई होगी आप लोगों ने? वह जी, हम खोब जदा हो गयते, बदनामी की डर से अरे भई, आप लोगों के मालकन गुम हो गई है, तो इसमें बदनामी की क्या बात है? अमा हुजूर आज से क्या पर्दा, दरसल हमारी मालकन फिरार हो गई है, यानि गदन बात गई है, केली? अच्छा, ठीक है, कोई तस्वीर है आप लोगों के पास उनकी? यह है तवारी मालकन? बिलकुल ओ माइग गॉड देख रहाँ भाई, तो अपने मैदान का रुस्तमन है, तो आप उन भी अपने मैदान के सुराँ देख लिए अरे यार मैं पूरी तफसीज कर लिये, यह लड़की 100% कातिल है अरे नहीं यार चारली, मुझे सारी बात का पता लग चुका है यह लड़की है न, यह अपने घर से भागीवी है, और इसका असली नाम सूजी गंजालविस नहीं है, सारा है सारा है? यह सारा अरे यह शूर? यह सारा मैंने तुम्हे अच्छी तरह जान लिया है, तुम इंसान नहीं बेंदे हो अरकर तुम्हारी यह बात समझ में क्यों नहीं आती, कि मुझे तुम्हे तुम्हारे हीरो के बारे में ना कुछ पता है और ना कुछ बिस ज़स्पी है टोनी येस बॉस अवरतों की जिल्द बड़ी मुलाइम होती है इतना पीटना जितना ये बगदाश्ट कर सके तुम्हे मुझे थपा लाया मुझे आज तक घर में किसीने डाटा तक नहीं और तुमने मुझे पर हाद दोया कौमीनो, तुम लोग ऐसे नहीं मानोगे मैं अब भी बताती हूं तुम्हे हीरो का रास मिल गए तोडी हीरे मिल गए, हाँ बस, मिल गए मैं ना कहता था, हीरे तुम्हारे ही पास है खुदा जान था, मुझे इनके बारे में कुछ नहीं पड़ा था बाठाल, हमारा विशन आज बूरा हो गया तो क्या मैं आजाद हो गई हूँ, अब मैं जा सकती हूँ हमारे राज जान लेने के बाद, तुम नहीं, तुमारी लाश यहाँ से जाएगी हाँ, लाश जाएगी एजर्ट, हैजर्ट, कोई है अपनी तरह से, हाँ हाँ, बिल्कुल दे आईए, एए, स्टेड़ी तेड़ी अब मुझे कोई क्रिफटा नहीं कर सकता, अगर किसेने कोशिश की तो मैं गोली मार दूँगा अगर जेल जाना ही है, तो कम इसकम कोई जर्म तो कह लूँ यह राज बाई, तू समझा उसको सारा, हमें तुमारे बारे में सब कुछ मालूम हो चुका है जो कुछ में एकुछ, इसके लिए और खेंदे आगे हैं शुका है, शुका है खुब चुका सुब चुआ सारा, वहा राजी है अब मुदीन आफटा शूवागा तुमने खर से भागकर अच्छानी क्या सारा आपको गलत फैमी हुई है, मेरा नम साहरा नहीं फैमी जा और मैं घर से नहीं भ़ग। जुप क्यों हो गई, बोल दो एक और जूट नहीं, आप आप से जूट बोलने कुछ जी नहीं चाहता, मगर आपको मेरे बारे में कैसे पता चला है? तुम्हारे मुनाजिम आयथे मेरे पास, उन्हों है सब कुछ बता दिया है मुझे रहाचाब आप नहीं जानते हैं, फोखार नहीं, एक सोने का पिंजरा है उस कैद खाने से सुख के तलाश में मितली थी, मगर यहां आकर एक नहीं मुसिबत में फज गई तुम्हारी अम्मी आचुकी, अब भात रिशान है तुम्हारी लिए अम्मी आचुकी, अब क्या होगा, मैं ले क्या उन्हों दिखाऊंगी देखो, इस दुनिया में सच नाम की भी एक चीज है, उससे कभी ट्राइ करके देखो बहुत फायदे हैं उसकी तु क्या, मैं उन्हें सब कुछ बता दो, हाँ, बता दो मुझे, मुझे डर लगता है, आप ये मेरे साथ चलिए ना, प्लीज प्लीज आप चलो, मुझे थेंक्यू अरा सिवायदार ओलमान के, मगर छोटी पीपिका कहीं पता नहीं चलता अगर आप भी बताएं, आखर मैं भी इसानु मेरे भी जिस बात खौमोश रहो, कान खोल कर सुन लो, अगर शाम तक साइदा का पता नहीं चला तो हम तुम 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 तीनों को बर्खास कर देखें, दोब हो जाएं अभी जान, असलाव अलिको अगर ये पच्छी, कहा है चली रहे? अगर आवलेक और ये, तुम्हार तन पर लिवास करता है मुझता सक बतादी जी अगर, ये लिवास मेरा नहीं है ये खसीना का है सुजी गंजालिस का हाँ, वसे खसीना का, अश्ली नाम सुजी गंजालिस है उसने मुझे बहुत सारी हीरे दिये, मुझे नहीं परता मिजा, क्योंकि वो बैरी में थे इतने कुछ बर्माश आगे उनोंने उसे पद्ल कर दिया हा, मैं भागी, वो इनस्पेक्टर चाली ने मिजे, वो उड़ा मेरे भीचे पर गया वो इनस्पेक्टर चाली ने हावालात में बंद कर दिया हावालात में? वो दरसल सूजी गंजालमिस का कतल हो गया था न, मड़, मड़ जिया, ये कतल का मसला भी कोई ऐसा सीरियस नहीं था, दरसल सारा का कुछ स्मगलर्स के साथ लिंक हो गया था, मेरा बतलब है कुछ स्मगलर्स सारा के पीछे पढ़ गया था इस्मगलर्स अमिजान, अमिजान, और वो लिए सच बेगम साहबा, बेगम साहबा, आगे तो सुलिए करें making, no response, I hope she is alright अब ऐसा किजिए खिसी अछभ्छ सेuse सी डॉक्टर को बिला कर इन dijo इससे पहले कि इन्हे हो शाय जाय ँख मैं चलता हूं है इस पहले को नहीं छपना चाहिए मंढ़ता हो मैं चाहर जानी जाय-ज़ी चिन? वो इसलिए कि सारा एक शरीप घर की लड़की है अगर ये पीचर चप गिया तो उसकी बदनामी हो सकती तो फिर? तो फिर रहत्मिय जवाब नहीं रपर्टर होने का हक तुमने अता कर दिया अजी चाहता है तुमारा हाथ चूमलू बद अजया नहीं सर अजया तुम्हारा मजमून में निकल पड़ाता हो क्या गजाला सुजी गंदाल इस कैसे बनी सायरा सुजी गंदाल अजया तुम्हारा मुश्किल है लेकिन का मज़ा पर दाता है वाड़ेवा बहुत मज़ा हो गया हमारा अख़बार में अगर ऐसा एटीजन हरा अख़वार को छपने लेगे तो हमारा अख़बार कहां तक पहुंचाएगा सब लोग पर बढ़के चाहिए हो जाएगे अजया वाड़ेवा इसमें थोवा बोद करेंट वरी मेरा भी है ना मैंने तो तुमको बाला ता बाहर नुक्रोब पाकिस्तान के घर घर में तुमको कहानी मिलेगी अचाब आप सुनो इस पुशी में पता है मैंने क्या किया है मैंने तुम्हारी तन गामें 50 रुपे का अजया है और इसके अलावा पता है क्या है 10 रुपे आवरी साइकल एलाउंस भी हाँ लेकिन सर मेरे पास को साइकल है इदी अडर यह तो खड़ी दो बाबा तुमने पहले क्यों नहीं बताया तुम हमारा अथबार का रपोर्टर है कोई पट्वाला तो है नहीं हाई दो प अजया है तो प्रफ़ाद साफ साफ बता दीजेगा ठीक है लेकिन मेरे जाने के बाद है यह और वो साइरा की तस्वीर है हाँ के पास है हाँ मेरे पास है तांक्यू अरे बटी वो नौजवान तो ने छोड़ने आया था करता क्या है वो किसे अख़वार का रिपोर्टर है क्या अख़वार का रिपोर्टर है वो नौजवान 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 मर्या मैं न शचिजी तुम्हारी बद्नामी का अफ्साना मेरी बद्नामी का हाँ चलो, चलो यहां से मगर अम्मी जाँ यह क्या है? साहरा बेटी, साहरा बेटी तुम इन अफ़ार्क रिपोर्टर्स को नहीं समझती यह अपनी अफ़ार तब एक भरने के लिए जूटी सची कहान्यों की तलाश में रहती है होट कि तुम्हारी कादा में तब तब मगर अम्मी जान मैं अखबारों को देख चुकी हूँ इसमें कोई ऐसी ख़बर नहीं है यही मुश्बल है तो इसका मतलब है वो हमें ब्लैक मेल करके रुप्याबर टोरने की कोशिश करेगा विचर का क्या अब आया हाज興ंग Jeez मेरे पास आपकी बेटी की कुछ थाते हैं हम जानती थेah तो अपते हरा घोड götजर हो change हम तुम्हें थेश के पांच हजार दे सकतेist पांच हजार इन थेशार थीचपटावए ठीक है थीक है दस हजार देदेंगे दस हजार? मगर बेगम साहब, यह तो आपकी बेटी की तस्वीर हैं। जी, हमारी बेटी की तस्वीर हैं। जी। तुम बहुत चालाक आद्मी लगते हो। हम तुम्हें 20 जारों के दे देंगे, मगर नेगिटीब के साथ। बेगम साहब, इन तस्वीरों में ऐसी कौन सी खास बात है, जो आप नीलाम घर की तरह बर्चड़ कर बोली लगाए जा रहे हैं। यह इन तस्वीरों की कीमत नहीं, हमारी नेक नामे की कीमत है। मावज़ा है इस बात का के तुम यह तस्वीर अफ़ार में चापकर हमारे खांदानी वकार पर कीचर नहीं उचारोगे। बगर यह आपने कैसे सोच दिया। हम तुम लोगों को खूब जाने है। तुम्हारा काम ही क्या है। इस केंडल बनाना, ब्लेक मेल करना। जाता है। हम? हम? क्यों नहीं, क्यों नहीं? शुक्रिया। आपकी तस्वीर में से सारां तुम्हारा नहीं यादगार तस्वीर हैं आपकी। तेंक्यू पार भी जो थेरो हमने तुम्हें समझने में गलती की है हमें माफ कर दो तुसूर आपका नहीं है बेगम साबा हर शोबे की तरह हमारी बरादरी में भी कुछ बुरे लोग है लेकिन यकीन कीजिए अच्छे लोगों की तादाद में से कहीं ज़ादा है लेकिन बतकुसमती ये हैं के बुराईयों की तरफ तो सब की नजर जाती है लेकिन अच्छाईयों कुछ बहुत कम लोग देखते हैं खुदा हाफिस खुदा हाफिस हाफिस मुझे कुछब फूंकी या हाँ जी कहा हाँ कैसा हाँ जी काँ है आट जी डाक्टो साथ रहाँ मैं जार समना चिया है सर्मान भाया गभराई नहीं भावे रहात को मैं अटंग कर रहा हूँ मैं जहात नहीं आया है कहा है मुझे वह तो कर पे नहीं थे भाई यह कब सुनते है तेरी चल गाई तुम लोग मुझे मिल ले कि नहीं दे रहा है अब ही वह बेहोश है जब उसे होश आजाएगा मैं आपको खुद उसे मिला दूगा याला पेदे बेटे को ठीक कर देजा मेरी जिंदगी ले ले यह मुंता भी कितनी अजीब चीज है आप को इस आलत में देखकर कौन कह सकता है कि रहात आपका अपना बेटा नहीं है एक लेपालक बच्चे के लिए इतना कर भाविया परिशान ना हो लहात अब खत्रस बिल्कुल भाद है दो चार दिन में ठीक होकर घर आजाएगा आँची क्या ये सच है रहात आपका बेटा नहीं हाँ बेटी मगर इस बात का इन रहात को भी नहीं है माला करो इस राज कुछ किसी को नहीं बतागी आफ रिकन ना कर आँची मैं बातर करती हूँ युले बिता या मरे ठुमान दूए अरे आज तुम इस तरह को देख रहा है मा इन दिनों तुमने मेरे कितनी देख भाल की है कितनी तत्वीफ उठाईये तुमने मेरे लिये मा सोचता हूं एक पूछ hops इस तरहां मरे को देख साँ मोद्य दॉनीगे के अपने दॉनीग दा मेरे लिए मां मेरे बस में तूमने हो न तो तुम धुम यी दॉन्ट का तेरे घूमश्क में डालती मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस तू सलामत रहे मैंने ऐसी कॉन सी बात कहती मा, जो तुम रोने लगी यूई बेता, अनमूल हीरा पास हो, तो हर पल उसके खो जाने का धरका लगा रहता है तरती हूँ, कहीं मुझसे तुझे कोई छीन न ले तुम भी कैसी बाते करती हूँ मा, मुझे भला कौन चीनेगा तुम से? तरी बीवी चीन सकती है मेरी बीवी? हाँ कभार है मा, मेरी शादी तो अब तक हुई नहीं, और तुम्हें मेरी बीवी की फिकर पड़ गी? अरे चल, मैं सब समझती हूँ, वो हतकरी बानी नहीं? हाँ है को तुझे हतकरी पहनाना चाहती है? अरे उसके चाहने से क्या होगया मा मैं उज जैसी तुम पर से हदार वा कर फेंगू अगर तुम उसे अपनी बहु बनाना चाहती हो तो मैं तुम आई रास्ते की दिवार नहीं बनूगा यह बात है चलो टफा करो, हमें कोई और अच्छा रिष्टा मिल जाएगा? हाँ मा, भात तो सुनो हमें बहुत से रिष्टे मिल जाएगे लेकिन उस बिचारी को मुझ जैसा रिष्टारी मिलेगा तो फिर? तो फिर बनाडा लो बहुत बिचारी को दुआएं देगी भात बतता है जब अच्छी बता, उसके माबाप भी मान जाएगा? कमाल करती हो मा, माबाप तो माबाप उसका खांदान भी मान जाएगा मैं भी जाकर बताता हूँ साइडा बीबी, राहत साइड आया है ठेहरो साइडा, हम में देखे आदा जीतन, बैठो बैठो हमें तुमसे एक जुरुवी बात करनी है परमाए तुम नेख हो, सादत मन हो, हमें अच्छे भी लगते हो अगर बुरा ना मानना बेठा तुम्हारा अब इस तरह यहां आना मुनासिब ने अगर मैं यहां किसी बुरी नियस से तुनी आता खाला जान बलकि आज तुम्हें आपसे जाज़त नीने आया था कि अगर आप कहें तो ममी और डैडी को कल रिष्टे के सिल्सले में आ भीजनी इसकी अब जरूरत नहीं सायरा से तुम्हारी शादी नहीं हो सकती क्यों नहीं हो सकती कोई आयब है मुझ में हम इतने फराग दिल भी नहीं है रात मिया कही जाने बगए तुम किसकी अउलाद हो तुम्हारे वालदेन कोई हम तुम्हे अपना दामाद बना ले क्या आप कैसी बाते कर रही है शायद आप नहीं जानती कि मेरे पालोग एक इस्ददार खराने से अब मेरे ममी और डारी वो तुम्हारे माबाप नहीं है क्या खरे रही आप मैं नहीं जानता मेरे माबाप कौन है यह क्या मजाक है यह मजाक नहीं हकीकत है रहती है उन्होंने तुम्हें पाला जरूर है लेकिन वे तुम्हारे हकीकी वालदेन नहीं ये जूट है सरासर बहतान है देखिये बेगम साबा, अगर आप इस रिष्टे से इंकार करना चाहती हैं तो शौक से कीजिए मगर मैं आपको अपने माबाब की बारे में इस किसम की बात करने का हख बिलकुन नहीं दे सकता हम इतनी बड़ी बात हरकिस न कहते अगर कि ये बात हमने खुद तुमारी मा के जबान से न सुनी होती है मेरी मा के जबान से सुना हम नहीं तो क्या मैं आपका बेटा नहीं हूँ ओ मेरी मा नहीं है सुच करी है हम अभाव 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 मुरा अभाव आगया तुमा जो थो मेरी तरेलिए खाना लागती है ठेरो एक बात पूछना चाहता हूं तुमसे बादा करो ससस बता हूं कि ऐसी कुमसी बात है? फूच मैं किसका बेटा हूँ? यह क्या सवाल किया तुने? अरे जाहिरे तु मेरा बेटा है? यगाल है मैं कुमारा बेटा नहीं हूँ रहात तुझे क्या हो गिया? चीज तु कैसे बत्ट कर रहा है? एथ तुमेरा बेटा नहीं हूँ मा है! तुने यह बात सची कैसे? तु मेरा बेटा है यदि mindfulness मेरा अबना बेटा है तू! यह सच है तो फिर सायरा की मा मान ना मुझे दाना क्यों दिया? स hältा की मा कि बटा दो में किसका वेटा हूँ, बता दो मैं किसका वेटा हूँ, बिखुदा सवाल है, यह भी कोई पूछ्टे कीबात है तुम बेटे हो वजहात मर्जा के, पोते हो नवाब शौकत मर्जा के, परपोते हो नवाब सॉलत मर्जा के. अरे बेगम, देखो, क्या जमाना आगया है, आज बेटा माबाप से पूछ रहा है, कि मैं किसका बेटा हूं? औरे बेटा, हैनक लगा के अपने school और college के certificate देखो इतना बड़ा बड़ा लिखा हुआ है रात मिर्जा, सन अब बजाहत मिर्जा और फिर पी अपिन नहीं आता तो हमारी आखों में जागे देखो हमारे सीने से लग के देखो हमारे सीने से लग के देखो रात को सब कुछ पता चल चुका है सब कुछ पता चल चुका है यह सच है बेटा के तुम हमारी उलाद में ही हो अगर खुदा जानता है हमने तुमें कभी बेगाना नहीं समझा तुम्हारे प्यार में हम तो यह भी भूल गये थे कि तुम हमारी उलाद मेही हो हम भी आउलाद थे बेटा बार्सों पहली ममता से मجबूर हो कि हम तुम्हे यतिम खाने से लाय थे यतिम नहीं बेटा, तुम गाड़ी के दब्बे में पड़े मिले थे, वहाँ से उठाकर कोई आदमी तुम्हे यतिम खाने छोड़ गया था रेल गाड़ी में, छोड़कर चले गए बेटी, इन बातों में क्या रखा है, तुम अपने माजी को भूली ही जाओ तो अच्छा है तुम कहीं जाने की प्यारी कर रहे हो बेटा जिया, मैं आप लोगों का शुकर गुजार हूँ कि आप लोगोंने मुझे कर से तक अपने घर में पना दी मैं मजीद आप लोगों पर बोज नहीं बनना चाहता बेटा, क्या कोई कसर रह गई थी हमारे खुलूस में कोई कमी रह गई थी हमारे प्यार में मैंने तो अपनी मम तक इस सारी दॉलत तुझ पर निचावर कर दी है बेटा मुझे आपकी महबत से इंकार तो नहीं है आप शफीक है, मौसिन है, महर्वान है लेकिन मेरी मान तो नहीं है अच्छा किया रहात मियां आज तुमने इसे यह इसास भी दिला दिया यह ठीक है कि तुम हमारे बेटे नहीं हो इसलिए इसमें तुम्हे जनम नहीं दिया लेकिन बसों पहले जब तुम इस घर में आये थे तो पांच पॉंट के गोश्ट के रोतुरे के सिवा कुछ भी न थे और आज आज एक सो पचास पॉंट के जवान हो जानते हो यह एक सो पैतालीस पॉंट क्या है यह वो प्यार है, महबत है, शबत है क्यों इस अवरत ने तुम्हे लिया है यह वो मा है राई मियां कि अगर तुम भी मार पड़ जाते तो सराने पैट कर आंसू बहाती तुम्हे अगर चोट लग जाती तो राग भर सज़ते में फिलकर तुम्हारी सरानती की दौर मांती रहती थी बेटा, क्या मा कहलाने का हाग सिर्फ उसी को है जो जनम देती है क्या उसका कोई हक नहीं जो दुन्या औधर की मसीबते छेलकर एक मिलने से पने को परवान चड़ाती है उसकी परवनिश करती है उसका कोई हक नहीं कोई हक नहीं मेरे यहां से जाने के वज़ा वो नहीं है जो आप लोग समझ रहे हैं आप लोगोंने जो मखवत और अपना पन दिया हैं मुझे वो मैं सारी जिन्ते की नहीं बोल सकता अपनी उलाद को तो सभी माएं पाल लेती है लेकिन किसी गईर की उलाद को अपने दिल का ख़ता बना कर पाला बहुत मुश्किल काम है माँ तुमारी महापपत को मर की भी नहीं बोल सकता बिदा मा, मा, जब से मुझे पता चला है कि मैं किसी और का बेट हूँ, तो मेरे दिल में का जीब से वे करा रही है, जानना चाहता हूँ कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ, तेरे माभा कौन है, और ओर कौन से हालाथ थी जिनकी बिना पर उन्होंने मुझे खुद से लग कर दिया, जब तक मैं अपनी पैचार नहीं कर लेता, बजे चाहिन नहीं आएगा, मैं वादा करता हूँ, यह सब कुछ जानने लेके बाद मैं, इनी कत्मा में लाटाओंगा, माँ सरट है, बेटा, मैं अभी हाई, बेटा, मैं तुम्हारी उलजन को समझ किया हूँ, जाओ, खुदा तुम्हारी मदद करेगा, बेटा, जब हम तुम्हे रावल पन दिये थी मखाने से लाए थे, तुम्हारे ननने से तलबी यही कब्रे थे, इन्हे साथ रख लो, हो सकता है माबाप की तलाश में, यह तुम्हारी मदद कर सके, सामले तुम्हार, वालेकूर, सलाम, इस यतीम खाने के इन्चार जापी है, जी, फरमाईए, देखिए, मैं बहुत छोटा था जब कोई मुझे इस यतीम खाने में छोड़ गिया था, मैं उसका नाम और पता जानना चाहता हूँ, खुद, तो बर खुदार इस वक तुम्हारी उमर क्या है, सताइस साल, सताइस साल, तो इसके ये मतलब है के सताइस साल का रिकार्ड मैं अपने जेब में लिए फिरता हूँ, देखो भाई, तेरे पास आगे बहुत काम है, जो अपना काम करो, देखे मैं बहुत परिशान हूँ, और मेरे लिए ये जानना बहुत जरूरी है, वह ये जानना क्यों जरूरी है, अच्छे भले खाते पीते नजर आते हो, गरे मुर्दे उखारने से क्या फाइदा, ये य जिनका इस दुनिया में कोई नहीं है, अच्छे मायूस नहीं कीजिए, आपके पास बड़ी उमीदें लेकर आया हूँ, यार अजीब आदमी हो तुम, सारा गुदाम ठानना पड़ेगा, और फिर 27 साल के रिजिस्टर तलाश करने पड़ेगे, फिर मामा लोगो आदमी कैसे नहीं मानोगे, अच्छा बाबा बैठो, मैं देखता हूँ मैं बादी प्रहाँ बादी ये बादी शेखता हूँ अब मिल गया विजाहत मिर्जा तुम्हे यहां पर फत्य मुहमद गाड लेकर आया था फत्य मुहमद रेलवे गाड गाड फत्य मुहमद रेलवे गाड मुझे प्याहद अफसोस है कोई उमीद नहीं सिर्फ वक्त की बात है यहां बे काड नेहीं हैं मुझे इनकी यहालत धखे नहीं जाती इस अदिर गाड़ नोगर यह लोग मत्राट की तन्हान थी दाक्रैना आपके यह इस तक्लीर सिंदर्श आद तो पा जाया आप चो अभी इस सालेका चाया श्रहत जाए वू अलेकम असलाम मुझे फते मुहमद साथ से मिलना है वो यही रहते है ना हाँ लेकिन वो इस वक्त किसी से नहीं मिल सकते सुनिये मैं आपको कभी तकलीफ नहीं देता तरसन मेरी ये कैसी मुश्किल है जिसे सिफ़ई ही हल कर सकते है अजीब आदमी हो तुम फते मुहमद जिन्दगी और मौद की कश्म कश्म हो और तुम्हे अपनी मुश्किल के पड़ी है जी बेगाम अल्या बेगाम जी हाई हाँ कौन आया है वहाँ पुरी आपसे मिलना चाहता है बगर मैने उसे बना कर दिया मगर वह है कांथ कहां से आया है कहता है उसकी को मुश्किल है जो सिरफ आप हां कर सकते हैं अरी बेगाम नेकी खुद जलकर हमारे दर्वासे पर आई है और तुम घर आई हुई नेकी को लाटा रही हो इसलिए तो मुझे महत नहीं आ रही शायद अल्ला ताला पुछ से कोई काम लेना चाहते है जाओ जाओ बुलाला उसे बुलाला अच्छ आजो अंतर आजो बेटा मैने तुम्हे परचाना देही काँ हो तुम? यही हूँ जिसे परसों पहले आपने यतिम खाने में दाखल करवाय था अच्छा अच्छा इप देखा बेगम कितना बड़ा हो गया है इत्तैसा था कहो बेटा क्या मालूम करना चाहते हो मुझसे मैं अपने वाल्दा इनकी तलाश में हूँ सुचो शायद आप कुछ उनके बारे में जानते हो नहीं बेटा मैं तुम्हारे वालिदयन को तो नहीं जानता आ यह बता सकता हूं कि जब तुम्हे कोई हमारे डिबे में छोड़ गया तो गाड़ी नूरपूर के सिंगनल के पास करीटी नूर पूर्चाव वीदा नूर पूर्चाव वापस लोए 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 अलॉर लोए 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 अभ़ सुवर किसका मुद देख लिया कुछ सुवर हाती ले हारे तुम्हार सामने तुम टांगा चलाए क्या? क्यों? टांगा चलाना गुणा और नियने मैने पहली बार कभी क्सी लड़की बापू लड़की ज़रूर हूँ लेकिन अपनी जद के दा कमना खूप जानती हूँ बोलो कहां जाना है तुमने? नूरपूर तस रुपए होंगे क्यों नूरपूर यहां से बहुत दूर है कि नहीं को ज़्यादा दूर भी नहीं अपना रेड यह है वाज़ाद है देख बाबू इससे कम में तुम्हें कोई नहीं ले जाएगा हाँ अभाईया ए भाई पाईया चेरुबए चेरुबए अरे बात तो सुनिए यह नूर पूर याने के कितने पईसे लेंगे जेरुबए बशीरे वो जो परस उ तुमने चांदी के बाली अरेश्मा को लाकर दी थी वो बात अभी तक मैने तुम्हेरे खर वाली को नहीं बताई मेरी सवारी को बिठाने से पहले जरा सोच लेना बाबु जी मुझे एक बहुत जिरूरी काम याद आखे है आप शादनों के टांगे में बैरते चले जाएं मैं चलता हूँ अरी बाद ठीक है मैं तुम्हारी टांगे में चलता हूँ 10 रुपे से 10 रुपे का टेम गुजर गया बाबु अब तो 5 रुपे होंगे अजीब लड़ की हो तुम मैं तो समझा के मैं तुम्हे देखते ही पंजाबी फिर्मों की हीरोईन की तरह खेतों में भंगड़ा शुरू कर दूँ थाखो नूर पूर जाने के कितने बैस होते है माई बाब जो मर्ती दे दे ना रहमत अली नंबरदार का बटवा किसने चुराया था ये बात मेरे सिवा कोई नहीं जानता खेट कोई बात नहीं ले जाओ बाबु को ले जाओ उन्हे नहीं शानो है अथी कोई गानने तू सुवारी नाल लाजा अब तुम बीस रुपे मांगोगी मैं पैदली चला जाता हूँ थेरो बाबु थेरो तुम शायद बुरा मान गए शानो किसी का दिल दुखाना गुना समझती है तुम भी क्या याद करोगे पांच रुपे ही दे देना समझोगी आज एक नेके कमाली जिसका सिला मुझे मेरा रब देगा रब का नाम है सचा वागी सारे बंदर जोटे सासो की ये नाजुक दूरी क्या जाने कब तूटे ये जग है इक रेन वो सेरा हर शेया ने जाने ना कुछ तेरा ना कुछ ने रब आरे बनिया पाने किस बात पे वो इस राए वो किस बात पे किस बात पे तू इस राए कल के गवर ना कोई जाने जिन्द मेर ये कल के गवर ना कोई जाने जिन्द मेर ये दिल के अंदर रब रहता है दिल न तोड़ किसी का तल जाती है मुश्किल जो लेता है नाम नभी का जब बंदा काम बिगाडे हो जब बंदा जब बंदा काम बिगाडे सोला रब ही सवारे जिन्द मेर ये सोला रब ही सवारे जिन्द मेर ये जब बंदा काम किसी के ना आए तो क्या जीना है तेरा पहे थन के पीछे भागे तोड़ी से तोने की भी पमाले जिन्द मेर ये थोड़ी से तोने की भी पमाले जिन्द मेर ये अपना जरा सानू खुदा ने मा के रूप में खेजा तो प्यार का साया इस दिनिया की जलती धूप में खेजा अपना जरा सानू खुदा ने मा के रूप में खेजा प्यार का साया इस दिनिया की यलती धूप में खेजा जिन्द मा का मिल जाए जिन्द मेर ये नूरपूर आगया बाबू बोलो कहां जाना है मालूम नहीं कहां जाना है हैं कमाल है नूरपूर के लिए तांगा कराया जाना कहां मालूम ही नहीं देखो मैं यहां अपनी मा की तलाश में आया हूँ थैर जाओंगा यहीं कहीं किसी छोटे मटे होटेल में बहुत ही बेवकूफ हो बाबू यह शहर नहीं गाउ है गाउ यहां होटल कहां से आया चले आया मूँ उठाके यह मस्जिद तो है थैर जाओंगा लामिया के घर महर्मानी ए बाबू खाओगे कहां से बिस्तर कहां से आएगा क्या किया जाए और कोई सुरद जो नहीं है बाबू अगर मैं तुम्हें अपने घर में ठहरा लू तो यह तो बड़ी इची बात है मैं तुम्हारी यह नेकी देख बाबू शानो ने नेकी का कोटा पूरा कर लिया है अब तो बिजनेस की बात होगे बिजनेस की बिजनेस? हाँ बिजनेस की चार पई के दो रुपे, नाश्ते के तीन रुपे खाना पांच रुपिया और एक प्याला चाय का एक रुपिया बोलो मन्जूर है रेट्स तो तुमारे होटेल इंटर कॉंटिनेंटल जैसे है लेकिन क्या किया जाए मजबूरी है मन्जूर है तो पर चलना बेठो आओ हाँ हाँ आपा आपा अबाबू का इस गाव में कोई ठोटी काना नहीं स्टेशन से सीधा यहां लाई अगर तुमारे इजाज़त हो तो बाबू दो चार दिन यहां देले अरे साल आंखों पर हम तो महमान को खुदा की रहमत समझते है मगर हाँ बाबू सोच दो यह घर जरहा यह घर तो बहुत अच्छा है बाबा मुझे शानों ने सब कुछ बता दिया बलके सब कुछ समझा दिया हाँ आपा तुम जाना अपने कमरे में शुक्रिया अबा मैंने बाबू से आपकुछ कह दिया हम बहुत गरीब लोग है अब अगर हम गरीब लोग हैं तो इसमें हमारा क्या कसूर उपर वाला जी साल में भी रखे हुश रहना चाहिए है न आबा मैं जरा गोड़ी को चारा डाला हाँ हाँ लोग अचे चाहे शित्रया जाता है यह लीजे एक रूपया एक रूपया क्यों कुछ कम है क्या नहीं नहीं मकर यह किस चीज़का चा छाय का, शानों तो बेही रहता है हुआ था रहता है क्या जी वो कह रही हुँथी के चाह का रुपया चाह पाई को दो रूपया और नाश्टा तीन रूपय और बाकी खाना पांच रूपय और बातरूम जो है वो मुफ्त है इसलिए के सुना उसके लिए तो के खेट बेतने जाने होगा जाने जाने मुझे शानो, मिज़रो अपर ये लो एक रूपया चाय का तीन रूपय नाश्टे के, पांच रूपय खाने के, ये क्या तवाचा है? ये ये छुट बोल ले आपा, तुम्हें गरीब शानों पर इंजाम लगाते शरम नहीं आए ये मेरे भलाई का सिला हुआ ठाओ प्रापूरियो मिस्तर, निकलो यहां से, धूल ले अपने ले को इस रैख, छूट ओ अपने ले को इस रैख अबदार जो मेमान को कुछ कहा, मैं तरी रग्रख से बाकिफ हूँ तुने जरूर बाउ से रैख तैख किया हुआ, वरना इससे जूट बोले के क्या दर होती बाउ जी, शानों को भाफ कर दें, जी आप अपने रखे रख ले, और जब तक जी चाहे इस घर में रहने जीगा शुक्या शुक्या खुश होगे, कलीजे में ठंड पड़ गई, अगर हम करीब लोग तुमसे 10-20 रुपए कमा लेते, तो क्या गजब हो जाता पहले मुझे अगर सब कुछ बता दिया होता, तो आज तुमें इतार का सुनी कर दिए जानते हो, घर का सारा बोज मेरे कंदों पर है, तांगा चला के मेनत मजदूरी करती हूँ, तो चुला जलता इस घर में दिन में कितना कमा लेती हो तुम बड़ी मुश्किल से 10-15 रुपय मिलते हैं, आठ खर्च हो जाते हैं, बाकि बचा लेती हूँ, अपने जहेस के लिए जहेस के लिए हाँ, ये जिवेदारी भी तो मेरी है, अगर कोई राजह मुझे हीर बनाने आगया, तो जहेस कहां से आएगा जिसे तुम जैसी प्यारी डड़की मिल जाए, उसे जहेस के क्या ज़रूरत है हच बाबू हाँ भी, जहेस तो वैसे भी एक लानत है, मैं तो जब भी शादी करूँगा बगार जहेस के फिर तो तुम बहुत अच्छे आदी हो, अब तुम इसी घर में रहोगे और बगैर पैसे के शानो, क्या है ज़रा चलतो हमारे साथ, क्यों? छोटे जागीरदार ने बुलाया है वो किसलिए? उदास है ज़रा दिल बहलाना चाहते है अच्छा, उसे कहो दिल बहला है अपनी अम्मा के साथ, दिल बहलाना चाहता है शानो, तमीज से बात कर, सीधी तरह चल बरने जबरदस्ती करेंगे एह, बखवास बंकर, बरना शोर मचाएके सारे गाउ मालों कोई कठा कर लूँगी अरे, कौन है इस गाउ में माई का लाल, जो छोटे जागीदार के मामले में बोरे मैं कौन है भी तू? तेरा बाप अप्या बड़े छीट तेंट आयो बाबो पर तुमने अप्यार यह दुश्मनि के मॉले अरे शानों, जब तक मैं इस गाउ में हूँ, तेही तरफ को यांग उठाकर नहीं देख सकता हूँ सच बाबू सच वादा वादा हो गया कॉर? हो गया कॉर हो गया कॉर हो गया कॉर मेरे हाथ तो छोड़ दे लो बाबा चैपी लो अवे बेटी, यह जो बाबू है इस गाउ में क्या कुछ जमीन खरीदने आया है? नहीं बाबा अपनी मा की तलाश में आया है बेचारा मा की तलाश में और यहां? हाँ बाबा उसका ख्याल है उसकी मा इसी लाके की रहने वाली है अचीव मा थी बाबा अपने मासूम बेटे को रेल कारी में छोड़कर चली गई? मालक की पीट पर निशान कासा है? यह इसको पैदाशी निशान लेपा मालक की पाखरो तुम्हे कितनी बार कहा है अब मुझे मालक की ना कहा करो क्या बात है? बड़े खुश निजर आ रहे हो सुनेगी तो आप भी बहुत खुश होंगी आपका बेटा जिन्दा है क्या क्या रहे है फगरो? ठीक क्या रहा हूँ रब की शान है वो जिन्दा भी है और आपको ढूंडता हुआ यहां का पहुँचा है तुम्हे यकिन है वो मेरा बेटा है मैंने अपनी आखों से उसके शाने पर वो पैदाशी निशान देखा है मेरा लाल जिन्दा है मेरा बच्चा जिन्दा है हाँ मालकिन माशाहालला ऐसा बांका सजीला जवान बन गया है आप देखेंगी तो देखती रह जाएंगी नहीं फखरू मैं दिमारे साथ नहीं जाओंगी क्या कह रही है मालकिन बरसों जिसकी जुदाई में आप तरपती रही है उसे चलकर एक नजर नहीं देखेंगे तुम देखने की बात करते हो फखरू मेरा जी चाहता है उसे अपने कलेजे से लगाकर इतना प्यार करो इतना प्यार करो कि सारी ठकन दूर हो जाए मगर मेरी बदनसीवी देखो कि मैं आज भी उसे अपना नहीं कह सकती मगर क्यों हूँ मालके में? शाबासखा को पता चल गया तुम उसे जिंदा नहीं चोड़ेगा अपने बेटे की सलामती के लिए मुझे अपनी ममता का गला घोटा पड़ेगा बादा करो फखरू तुम उसे मेरे बारे में कुछ नहीं बताओगे कुछ नहीं बताओगे मजरू जैसे आपकी मर्दी मालके आपकी मर्दी इर्शाद बारी ताला है कि उसकी रहमत से कोई मायूस नहो वो अपने बंदों से वादा करता है कि वो उनके दिलों की सच्ची लगन जरूर पूरी करेगा परवर्दिगार तु मेरे दिल का हाल जानता है मैंने तुझ से कभी कुछ नहीं मांगा आज पहली बार एक तमन्ना लेकर तेरी वारगा में आया हूँ मुझे एक बार, एक बार मांका दिदार करादे कर दो एक झाल कर दो मäंम कर दो क्या देख रहे हो बेटा फिर कही क्या बेटा चाने क्यों आपके मुझसे बड़ा अच्छा लगा बेटा पहले कभी तुम्हें देखा नहीं पर देशी हो क्या जे आपका पाकिजा और नूरानी चेहरा देखकर मेरा दिल कहता है कि आप अल्ला की मैबूब हस्ती है मेरे हक में एक दुआ करेंगी आप क्यों नहीं बेटे तो फिर दुआ किजे कि खुदा मुझे मेरी बिच्छी वी मान से मिला दे अरे फिर उदर क्यों गुम रहे हो की चीज खुग है क्या तुमारी शुक्र है तुमने देखा तो, एक बात पुछनी थी पूछो कैसी लग रही हूँ कौन तुम आम ही तो क्या घोडी का पूछनी हूँ, हाँ मैं कैसी लग रही हूँ जैसी रोज लगती हूँ ठत तेरी के सारे मेहनत कस्तिया नास हुए क्यों क्या हो गया? सारा पल भर के लिए बाहर गय थी सारे गाउ मालो का मुझ खुला रह गया मुझे देकर और मौसिब लेकर कहा शानो, आज ते तुम हीर लग रही हूँ ठीक ही, कहा है लग तो तुम हीरी रही बाबू अगर तुम ये अंग्रेजी कपड़े उतारके लाचा खुड़ता पैन लो तो तुम भी रांजा लगोगे कस्म से देख शानो, मैं इस गाउ में अपनी मा को ढूंडने आया रांजा बंदेंगे समझ गई जब तक तुम्हे मा नहीं मिलते तुम किसी और के तरफ ध्यान भी नहीं दोगे अरे क्यों दिमाग चाट रही है बेकार में बाबू का बाबा वो तुम्हारी पुराने मालकन है ना उसका बच्चा भी तो बच्पन में बिछड़ गया था कहीं वो बाबू की मा तो नहीं अरे बेटी ना जाने कितनी माएं हैं जिनके बच्चे हुमसे बिछड़ गए हैं बाबू हर घर का दर्वासा तो नहीं कटकर सा सकता क्यों नहीं बाबा मैं हर मा के देल इस पर जाने के लिए तैयार हूँ सिर्फ इस उम्मीद पर कि शायद उनमें से कोई एक मेरी माओ मुझे अपनी मालकन का पता बताईए ना कौन है आप आप या रहती हैं हाँ मैटर कैसे आना हुआ मुझे आज ही पता चला के बच्पन में आखका बच्चा खो गया था मैं भी बरसों पहले अपनी मां से भी शड़ गया था सोचता हूँ कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं यह आपका बेटा हूँ नहीं नहीं तुम मेरे बेटे नहीं हूँ ताच्पे मैंने तो आपको अपने बारे में कुछ भी नहीं बताया आपने इतने यकीन से कैसे कह दिया वो वो इसलिए कि मां तो गत्मों की चाप से अपनी अउलाद को पहचाल लेती है तो क्या मुझे देखकर आपके दिल में कोई तौड़क नहीं जागी है नहीं तो फिर ऐसा क्यो है कि जब भी मैं आपकी सुरत देखता हूं तो मेरे दिल में महबद का एक दूपान सामण आता है मैं तो खार अपनी मा को नहीं पहचान सकता हूं लेकिन मेरे पास एक निशानी है जिसे देखकर मेरी मा एक दिनन मुझे पहचान लेगी प्यार कहता है कि सीने से लगानू तुझको खोश कहता है मुसीबत में न डालूं तुझको भूल जा तुझस मेरा रिष्टा है तेरी पिसमत में यही लिखा है मैं तुझे प्यार के आच ने छुकाँ कैसे अपना वं तुझको बताँ कैसे कुछ याद है आपको नहीं इंकार भी कर रही है और रो भी रही है तुम्हें देखकर मुझे अपना बिछड़ा हो बेटा याद है क्या था मैंने नाख तक्लीव ती आपको बाफी चाहता हूं सुनो मां से बिछड़ने के बाद तुमने जादा दुख तो ने उठाए मेरा मतलब है तुम खुश तो होना कुछ दिन पहले थक तो बहुत खुश था लेकिन जब मालूम हुआ कि मेरे पालने वाले मेरे माबाप नहीं है तो तिल बचकर रह किया है और अब तो यही लगन है कि किसी तरह पिछड़ी वी मा मिल जाए ऐसे भी क्या बेजानी है बेटा जानना चाहता हूं उसने मुझ पर इतना बड़ा जलम क्यों किया है इस इंदगी से खोटे सिख्य की तरह निकाल कर फेक क्यों जी है पुछे कोई मा ऐसा नहीं कर सकती बेटा कोई बज़ा जरूर होगी हो सके तो उस दुख्यारी को माफ कर देना मा के लिए दिल में नफरत नहीं रखा करते बेटे बाबो मा मिली मिली भी और नहीं भी मिली क्या मतलब? उसे देखा तो लगा मुछे मेरी मा में खी बात होई तो उसने साफ इंकार कर दिया नजाने पुदरत को क्या मंजूर है शानो खरबार हास बनती है ठोट जाती है दिल छोटा नकरो बाबो मैं जो हो तुमारे साथ तेक शानो मैं सिर्फ मा के प्यार का बुर्का हूँ परना साइरा का प्यार कुछ कम नहीं था मेरे लिए साइरा? हाँ, साइरा धन तेरी की मैंने तो मन ही मन में तुझे अपना राज्जा मा लिया था किसी आ लड़की से प्यारता बाबो तु मुझे मुझे कॉल क्यों दिया था मुझे एसे यार के ऐसी तैसी कौल करके जो फिर जाए जिन्द मेरी ओल करके जो फिर जाए जिन्द मेरे क्या बत्तमीजी है? क्या चाते हो तुम? कई बार बुलावे भेजें मगर तुम आई ने सोचा खुद ही तुमसे मिल ले बहुत से कमीने देखें मगर तुम जैसा कमीना सारे गाह में नहीं देखा कोई और ये बात कहता ना शानो तुसकी चमणी उधेड़कर उसके हाथ में पगा देता है तुम्हें क्या कहें? प्यार चु करते हैं तुमसे मैं ठुकती हूं तुमारे प्यार पे ना ना भी ना तुम्हें क्यों करे हो? चलो वह चलो चलो हमारा आपस का मामला है अग्ञाएगा तो तुम भी इतना याद रखना के मुझे जो चीज अची लगती है ना, व मैं हासिल कर लेता हूँ जागिर्दार का बेटा हूँ ना, बच्पन से मिर यादने बिगड़ी हुई है अब तुम अच्छी लगती हो तो अगर तुमें ऐसे ही जाने दिया तो तो फिर मज़ा तुम नहीं आएगा ना, है, है ना नहीं, मैं जान दे सकती हूँ, मकर कोई जान, जान देना को इतना असान काम नहीं है, कहते सबी है, कुल तो कोई भी नहीं भागो भागो शानो भागो अई मैं बटी, शानो अए च्याओ तो है, क्याओ बटी बटी, क्याओ भागो अरे, मेरी बैटी को क्या भागो तुम लोग बोलते क्यो नहीं उपर से गिरी है बिचारी वहाँ जगी दार का बेटा भी था मेरी बटी मेरी बटी परिशान आओ बबाबा तुम्हारी बेटी ने अपनी इजद पे कोई आच नहीं आने दी जदी से बाप्टर को बलागो वहाँ जया तर्मीना तका करो बाबा अरे डाप्टर को भीवाया है बहुत चोट लगी है बाबू बचने की उमीद नहीं सच पुछो तो अब चीनी की आरस भी नहीं ने शालो तुम ठीक हो जाओ की मैंने, मैंने अपना कॉन लिभा कर दिखा दिया बाबू कहा था ना, पंजाब की सची मुट्यार हो जान दे सकती हूँ, इस सद में मेरी बच्ची मैंने तेरा क्या बिगारा था नाज क्या बिगारा था तेरा जिवान बेहन का भाई है, इसको फिर शर्म नहीं आती अरे बरीब आदमी की तो इस दुनिया में इज्जत ही कोई नहीं इनकी बहु बेटियों के साथ ये सुनू को हो, तो इने पता चले सुना है, नवास की बेहन का गावा रही है क्या कर तो ने है नवास की बेहन गावारी है, हाँ बादू जी तुमारी बेटी का खून रायगा नहीं जाएगा बाबा बादा करता हूँ ये शान की खून की खून की खून का करता हूँ उस कमीने की बाइन को तुमारी कट बाम लाकर सरू तालूगा पर थे यहँ तुमारी को जान की खूनित कर ये को बड़ मुझ का क्वार्ण कर तुमद नदूße को दए enquार्ण मज़ क स सब्सक्राइब क्दचरी Executive ुई पाल, क्षिएू अप्रूु आप्रूदा... ।ॉ ॉ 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 ौ ॉ ॉ ॉ ॉ ॉ ॉ ॉ ॉ ॉ झाल! मैंने अपना वादा पूरा कर दिया है बाबा यह उस कमीने इंसान की बहन है जिसने तुमसे तुम्हारी शानों को छीन लिया है खत्म कर तो इसे ताके तुम्हारा घर उजानने वालों का घर भी हमेशा के लिए अंधिरों में टूप जाए खुदा ने हमें इस समीन पर शर्फ पहलाने के लिए नहीं प्यार के लिए भेजा है बेटा सिर्फ अपने इंतकाम की आग भजाने के लिए अपने जैसे एक बुड़े बाप की दुनिया कैसे अधेर कर दिया नहीं बाबा मेरे बाए ने आपने सुल्फ जाए आपके खुश्यों हो जा रहा है इसके बदले में मैं हर सजा पाने के लिए तयार हूँ रहा है आप दूसे मेरा इंतका पाने को देजे हैं मुझे मार देजे हैं बाबा मुझे मार देजे तुझे मार कर मुझे क्या मिलेगा दूसरी तुझ कर दद भीषिए मैं अपने शानों को कैसे मारती हूँ मेरे बेटी को इर्जत के साथ घर पहुंचा दो आप इंसान नहीं फरिष्टा है मैं बादा करते हूं जब तक जोगी है आपको यानों की कमी मैसुस नहीं होने दो मेरे बेटी है मेरे बेटी जाओ बेटी जाओ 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 वरना इस काव में हमसे प्यक्राने जुरत तो है नहीं कर सकता इन बातों को छोड़िए हमारी बेटी की फिकर कीजिए आप जब रही हैं नहीं मैंने अपने आदमियों को बलवाया है मैं उस कमीने से अपने एक एक जखम का बतला लूँ घर नवास ये काम अब हम खुद करेंगे मैं इससे जंदा समीन में गाउड दूँगा असलाम एकुम अपाचान सायरा हमेज़ा अपाचान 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 मुझे किसी नागबा नहीं किया तो फिर तुम कहा चली गए थी एक मसलूम बाप का चेहरा देखने जिसके आस्वों का सबब तुम हो ये क्या किया है हमेजान इसने गाउ के एक लगगी की इस्थ लुपने की कोशिश की और उस बचारी ने अपनी इस्थ बचाने के लिए चान देदी ये हम क्या सुनी और अवास हमने हमेजाम मरदों से दुश्मन की है और तुम पर सुलम कभी ने की है रुष्भा वो खुद मुझे हिस्जत और एतराम से इस घर की देहलिस पर छोड़ करके आए किसी खुश नसीब लो जब मां की जवान में बेचे हो वो बूज नहीं उठाय करती है माँ मैं तुम से कह चुकी हूँ मैं तुम्हारी माँ नहीं हूँ लेकिन मेरा दिल कहता है कि तुम मेरी माँ हो तुम्हारा दिल तुम्हे धोका दे रहा हूँ मेरा दिल नहीं है तुम मुझे धोका दे रही हो तुम मान क्यों नहीं जाते कि तुम मेरी माँ हो पूना समिल विन्या था तुम्ही मेरे पीछे क्यों पड़ गया हो इस गाउं में और बहुत से ओरते हैं किसी और को मा क्यों नहीं बना लेते इसलिए कि तुम्हारे वजूद से मुझे आपता की खुश्बुआती है तुम्हारे प्यार ने मुझे वाकी दीवाना बनाती है जिधार देखता हूँ तुम्हारी ही सूरत नजर आती है मैंने तुम्हे अपनी मा तस्लीम कर लिया है मानो तब भी तुम मेरी मा हो ना मानो तब भी जो तुम चाहते हो नहीं हो सकता अच्छा यही है तुम मेरी ख्याल को दिल से निकाल दो तेरी सूरत निगाहों में फिर तेर है इश्क तेरा सताए तो मैं क्या करूं तेरी सूरत निगाहों में फिर तेर है जिश्क तेरा सताए तो मैं क्या करूं तेरी सूरत क्या करूं तेरी सूरत निगाहों में फिर तेर है जिश्क तेरा सताए तो मैं क्या करूं तेरी सूरत तो मेरे आरजुओं की पहर जान है मैं अगर जिसम हूं तुम मेरी जान है मैं गेरिष्टा कर भी तो सकता नहीं तेरा दाम निकल भी छो सकता नहीं तेरे नज़्दीक आकर भी मैं दूर हूं कितना बेबस हूं मैं कितना मजबूर हूं प्यार के नाम पर खुद मेरा चारा गर प्यार के नाम पर खुद मेरा चारा गर जहर मुझे को तेलाए तो मैं क्या करूँ तेरी सूरत निगाह दूँ तेरी तेरे विश्क तेरा सताए तो मैं क्या करूँ तेरी सूरत जिल तबी तेरे क्लब मा की खेरा तेरे मेरी हर एक खुशे है अब तेरे हाथ तेरा तुझको देखे बिना चैनाता नहीं मेरे दिल से तेरा प्यार जाता नहीं मैंने मांगी बहुत मस्जिदों में गवा जिसको चाहा वो तिर भी ना मुझको मिला जो मेरा फर्ज था मैंने पूरा किया अब खुदा ही में चाहे तो मैं क्या करों तेरी सूरत मिगा हूँ में तेरे तेरे इश्क तेरा सताए तो में क्या करें तेरी सूरत मिगा है ये खुदा का घर है और मेरा इमान है के दुनिया के कोई भी मुसल्मान इस मपत्तस तहलीज पर आकर छूट नहीं बोलता मैं आज तक तुम्हें मां कहता रहा हूँ और तुम इंकार करती रही हो लेकिन आज मैं प्रेकीन को आजबाना चाहता हूँ अगर तुम्हारा दावा सच्चा है तो इस मुकद्स जगा की खुषम काओ और कहदो कहदो कि तुम मेरी मां नहीं हो जाहत बेटे तुम यहां क्या कर रहा हूँ के मिलवाब की कबर है बाबा यह तुम्हें किसने बताया लेकिन कुछ बातें ऐसी होती है बाबा जिने कुछ बताता नहीं लेकिन फिर भी पता चल जाती है बस अब एक उल्जन है तुम्हारी मालकन मुझे अपना बेटा कहकर नहीं पुकारती क्यों यह क्या रास है तुम सरूर कुछ ना कुछ चानते हो मुझे कुछ नहीं मालूम बेके कुछ नहीं मालूम ना बता बाबा लेकिन अगर मेरी रगो में उसका खुम दा रहा है तो एक ना एक तीम वो मुझे अपना बेटा कहकर जरूर पुकारेगी कि रुट कि प्नहीं टो ज्ड़ा नहीं मालूम यह कि रुट कि रुट कि रूरnd कि यह रगलाओ खर लोगी टो आपिया को है किया एंग व्याओ बहुगीक, भी लूगप lessonष वत जो कि विम जब है खार 12 हुगे व्याओ को मैं जए हुगर हो अ जए हुगर को अुगге एंग सब्सक्क्न गी को तोनरी दोन्म हे उ். ip cadeे है है लोग ऌचिसे पाने लुजयिसे यचिसे पिलियों प रोज really appreciateheen यह यह लुजय हि anunci भी ले लें ैं ने लुए हिंस लुए हिंस, भी लोग astronauts सुजय कि ठाभ्यो, से अम्याइ Mजसे, से वी लैंने ङ करो consists मैं लेbor लुए हिंस! आख पंदा जो, अलता हाट जो जो, आख भा मेरे बिटे को अलता है है माट हाई ला खून बहुत बगया है और मुश्किल यह है कि वह खून लेने से इंकार करा है क्यों पता नहीं मालकिं पता नहीं आप बड़े लिख्ख्याद भी है आप ही क्यों नहीं सोई थे कि यह आपकी जिन्दगी का सवाल है यह बात आप मुझे पहले भी कई बात संजा सब्सक्राइब तो फिर आखिर इस बेकार जिदकाद मकसद क्या है ड़क्ट साब यह एक मा के जब्द और एक बेटे की जिद की जनकर रोक्ट साब देखना है कि जीत किसकी होती है मुझे खुन लेने सिंका नहीं रोक्ट साब लेकिन मुझे खुन मेरी मा देगी कहा है तुमारी माँ? मेरी माँ मेरी माँ नहीं है डोक्ट साब यह क्या पागलपल है खुन तुम्हे माँ का चाहिए और मा तुम्हारी है रोक्ट साब देखो मिस्टर अगर एक खेंटे के अंदर अंदर तुम्हारे जिस्त को खुन ना दिया गया तो तुम्हारी जान को खत्रा है तुम मर दी सकते हैं जीने की आर्जू लेकर काऊ आया था रोक्ट साब अगर माँ ही नहीं है तो क्या रखा इस जिंदकी में जान जाती है तो जाने दीजिए मैंने आई तक तक तुम जैसे मरीज नहीं देखा जो जी बैय करो अब मैं तुम्हारी संदीगी का सिमधा दें खेरिये डक्टर जी मेरा खुन ले लिजे आपका खुन है लेकिन शायद आपने यह नहीं सुना कि यह मा के सिवा किसी औरका खुन लेना नहीं जानती हूँ, मैं, मैं इसकी मा हूँ मेरे, मेरे नाज, जान मेरे बच्छो बेटे, आखिर अपनी जिद मनमा के रहाना तो मैंने तेरी जिद के आगे हार मान लिया, हार मान लिया मगर वादकर, ये राज, किसी को नहीं बताएगा, किसी को नहीं बताएगा तेरा बच्छो, मेरे नाज नहीं मा, मैं इतने बड़ी खुशी को छुबाद में सकूगा मैं आज सारी दुनिया को बतादोगा, कि तुम मेरे मा हूँ तुम मेरे मा हूँ तुम मेरे मा हूँ ये, ये मेरे मा है ये, ये मेरे मा है ये, ये मेरे मा है सुना तुमने मुझे मेरी मां में लिए इवाब मैं आपके बसक्ता हूँ जागिराथ साहब इंस्पेक्टर आओ, कैसे आ रहा हूँ मैं आपके बेटे को गिरफ़तार करने के लिए आया हूँ क्यों, क्या जुर्म किया इस नहीं ए राहत नामी एक नाजवान पर कांट लाना हमला चलिए नमाज साहब हमने सुआथ हैं इंस्पेक्टर कि कानून सुबूत के बगार किसी पर हाथ नी डालता कोई शाहदत, कोई निकवाब मस्जिद का पेश इमाम पेश इमाम, उसकी तुम फिकर ना करो इंस्पेक्टर वो अपनी शारब बदल देगा अब ऐसे नहीं होगा जागिर्दार साहब इसलिए कि वो कहता है कि वो सिर्फ खुदा के सामने जवाब दे चलिए नमाज साहब मुल्ताने जी हजूर शराहत का उने, हम उसके पास ले चल कुछ पैसे उसे दे के मुकदमा खारिश करवा देंगे मेरे ख्याल है हजूर वो आपकी बात नहीं मानेगा तर कैसे नहीं मानेगा मुझे आज ही काउँ से पता चला है कि वो शाद्री अकपर का बेटा है शाद्री अकपर्खा बेटा जिन्दा है और इसी काउं में रहता है जी हजूर तब देख क्या रहे हो जाओ सबको तयार करो हमारी बंदू उकलाओ हमारा घौर तयार करो आपको क्या होगे इससे पहले कि वह बरवार करे हम उसका खतम कर देगे जरा सूचिए अभी आपका बेटा गिरफ़तार होकर गया है हमारे दुश्मन की मौत फिलहाल हमारे बेटे की रहाई से ज़्यादा जरूरी है ठैदी आज तक हम खामोश तमाशाई बने सब कुछ देखते रहे आज आपसे एक सवाल जरूर करेंगे क्या आपके नस्तीक सिंदगी का और कोई मासब नहीं हम इसी को सिंदगी की शान समझते हैं कि जितर से गुजएं सर चुक जाएं इसी तरह हमारा नाम हमेशे सिंदा रहेगा जाकीरतार साहब दुन्या में नाम उनीका सिंदा रहता है जो नेक काम और अच्छी मिसाले छोड़ जाते हैं समाना यजीद से वाकिफ सरूर है लेकिन लेकिन दिलों पर राज आज भी हुसेन का है राहत को खतम कर लें फिर तुम्हारे इस नसीयत पर खावर करेंगे एक बात का मुमा खुदा की मर्दी के बगार ना कोई जी सकता है और ना ही कोई मर सकता है तो फिर ये डर कैसा मैं जानता हूँ के वो मेरे बाब की गातिल है मेरे जान के दुश्मन है लेकिन मुझे उनसे कोई खौप नहीं मैं उनकी नफरत के सामने महापत का पैगाम लेकर जाओंगा मेरा नाम राद है हमारे लिए तुम्हारा तारफ इतना ही काभी है कि तुम हमारे दुश्मन के बेते हो माने ने बता हो तो हमसे सुलो हम तुम्हारे खौन के प्यासे हैं क्या कुसूर है मेरा कुसूर तुम्हारा नहीं तुम्हारे बढ़ों का है फिर सजा आप मुझे क्यूं देना चाहते हैं? हम एक खून का बदला एक खून बहा कर नहीं चुकाते हैं अपने दुश्मनों का नाम निशान मिताकर डम लेते हैं इसके बगाए दुश्मनी की रीद निभाने का मता नहीं आता मैं नहीं पूछूँगा जागिदार साथ के इस दुश्मनी में खुसूर मेरे बड़ों का था या आपका मैं सब कुछ भुलाकर सुला का पैगाम लेकर आया हूँ लोडा क्या कह रहा है यह क्यों नहीं कहते अपनी बुश्द लिका इत्राफ करने आया हो बुश्दिल होता तो आज आपकी देहलीस पर अकेला ना खड़ा होता जागिदार साथ यही तो हमारी बन नसीबी है कि हम एक ऐसे माशरे को जनम दे रहे हैं जहां घुंडा गर्दी को बहादुरी और शराफत को बुश्दिली का नाम दिया जाता है महादुरी इंतकाम लेने का नाम नहीं माप कर देने का नाम है जागिदार साथ मारना है तो अपने उस नफस को मारिये जो इंसान को इंसान से हैवान बना देता है ज़रा सूचिये जागिदार साथ हमने हीर रांजा की सोनी धर्ती को क्या से क्या बना दिया है में फखर महसूस करते हैं सोचिए जरा अपने लिए नहीं तो आने वाली उन नसलों के लिए सोचिए क्या रिवायत छोड़की जा रहे हम उनके लिए क्या हम मूँ दिखाएंगे अपनी उलाद को रोज हश्र क्या जवाब देंगे खुदा के उस हवीब को जिसने हमें अमन और मौपत का सबसे अजीम पैखाम दिया तक्रीर अच्छी कर लेते हो जुरतमन्द आदमी हो हमारे घर चलकर आए हो इसलिए आज हम तुम्हें जिन्दगी की फीक देते हैं लेकन याद रहे कल का दिन तुम्हारी जिन्दगी का आखरी दिन होगा कर जा रहे हो अपना दिश्वां से मुकाबला करने है कि जाओं के मती में चाहबं के तावेदाथ में आजां तुम्हारी जाए जुरत मॉद के लिखक ओड़ा रहे हो सकांडा मना ज़िए इसलिए बहुत हो आए अब तक्री अधर इसलिए ही तो इसपे आप है कि मलगा हो और रहे ही जाए जाने जोए यह मुझ से पूछ बेटा मुझ से पूछ जिस जिन्दगी भारे साज में जलती रही है मर्द तो मौत की नीज सोजाते हैं मगर उनकी नफरत का खम्यादा आरफ को बगतना परता है बिश्मरी मर्ब खरीचते हैं जिन्दगी आरफ की बर्बाद हो जाती है अदावतों के बीज मजबते हैं चैनलों की फासला काती है यही वो दर्था में ता यही वो दर्था जिसके लिए मैंने तुझे अपने आप से जिन्दा कर लिया था तुम क्या समझती हो मने बंदूख तपाम के नाम पर उठाई मैं समय है माँ मैं सुला की कोशिश करके देख चुका हूँ मैं वो सिस मेरे खुम के तासे पश्पानी की रीज ने बहने के लिए उन्हे मेरी जिन्दगी चाहिए यहां इंतकाम लेना एक दस्तूर बन चुका है माँ और या जिसनी पहल चुकी है कि मैं के दर्शे नहीं बुचा सकता हूँ मैं नहीं बुचा सकता माँ आप सब लोग यहां क्यों जमाने हैं हमें पता चला है जाजिरदार और उसके आदमी तुम्हें कतल करने के लिए आ रहे हैं तो फिर हम सब तुम्हारे साथ रहेंगे नहीं आप सब लोग मेरी खातिर अपनी जिन्दजियों को क्यों खत्रे में डालते हैं जाईए अपने अपने घरों बनाओ जाईए यह मेरा और जागिरदार का मामिल आए मैं उसे खुद दूँगा ऐसा नहीं होगा बेटा आज सारा गौब बेदार हो चुका है हम तुम्हें अकेले जागिरदार के जल्म का निशाना नहीं बनने देंगे यह अब तुम्हारी ही नहीं हम सब की जंग है या आज हम नहीं या जागिरदार ही तुम्हें अमारा राथ पर रुकनी की जुरत कैसे की तो कि बहुत से औरतों की तरह अंपढ़ और गवार होती तो हर्गीस यह गुस्ताफिना करते अब जाना मगर मुझे तालीम दिलवाई है आपने यह शोर बक्षा है आपने इसलिए मैं कुछ कहने का हक रखती हूँ क्या कहना चाहती है मैंने आज तक आप से कुछ नहीं मांगा अबबाचान लेकिन आज पहली बारे किलतिजा कह रही हूँ क्या आप इस मुहिम को तरक कर दे मुहिम को तरक कर दे अपने कौल को फूल जाए अपनी कसम से फिर जाए इकर क्यों इसलिए कि जब लोग आपको जालिम कहते हैं तो आपकी बेटी का सर शत्सल छूप चलता है कम उसका मैंने तो किताबों में यही पड़ा है कि खुदा भी उन से प्यार करता है जो उसके बंदों से प्यार करें क्या ऐसा नहीं हो सकता है अपाजान क्या आप इस नफ्रत को प्यार में बदले हम अपने उसलों नहीं शोज़ते साहरा हम इसलिया की मालक मतार हैं अगर आज अज़न दिखन रुखाद न किया तो हम अपनी ही निज़न में गिर जाएगे हर ज़न हमार रासे से अज़न प्यार की पहजान बना बूल कर नफरत की पहजान बना जिसने अलाह पर एलाज वही सुन बना बूल कर नफरत की पहजान बना जल्मार जबर की शोलो को हबादी तुम्ये जिसलिये दिन की ताली गुलादी तुम्ये पतलो घारत जरी शेवा नहीं निसान का उन्ने अपनाई जापा मह शुतान का बीजल अफरत की यहां की अगर जागे सोच लो अशर के दिन किसकी सजागे सोच लो अशर के दिन किसकी सजागे अक्मी तहजीब के दिनिया में ठीके हे बंदन जिसमें अल्लाव पर एलाज वही संबनो बुलिकर नफरत की तुम्यार की पहचंबनो कितने पुर्बानिया लेकर ये वतन ब्लाव है पुलू जड़े ही हजार तो चमन बावा है जे चमन अपने ही हाथों से लगरवार करे इसमें शामिल है शहीदों कल हुया करे तुम जो बस में लागे अभी कर जागे उनको ही जब न रहे तो तो किधर जागे तो को ही जब रहे जागे तो किधर जागे कम मिल्लत की नरुसवाई का सामा देना जिसमें अलाह कर आइना कोई निसान बनो भूल कर नखरत की तो प्यार की पहचान बनो किते रल ओकोड़ जेलो फ्यार कर जागे किते उब जागे किते थोजिश्थ किते हैंगama किते बन्या बना किते ईयूalley किते बोले तुमुम बन किते बोलों किते बनुम मुए करने! मुए थैंने! मुए अपाराड़! मुए! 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 म? जागिर्दार, मेरी माँ का खून रायका नहीं जायका आएका मैं तुझे जिन्दा नहीं चाहूराए नहीं, नहीं मेज़े, तुने ये किया, तो मैं तुझे कभी माफ नहीं करूगी माँ, ये मेरा और जागिर्दार का माम है शावास खान, जिन्दगी बहुत पिंदी चीज़ है तुने मेरा सुहाग चीला और आज मेरा खुन बहाया जा, मैं तुझे माफ करते हूँ कोई मेरा इंतकाम नहीं देगा नहीं मुझे अपने खुन का असास चाहिए मैंने तुझे दोनों जहान में माफ किया हमारे सीने में कोली माफ दो जैनब हम पर ये महर्मानी मत करो हमारी तुम्हारी दुश्मनी है कैसी दुश्मनी शाबासवान हम एक ही खुदा को मानने वाले और एक ही नभी के नाम लिवा है फिर एक दुसरे को मिटाने पर क्यों तुने हुए है अगर कुछलना ही है तो आओ मिलकर इसलाम के दुश्मना को कुछलें अपने हाप को बरबाद कितने से क्या भाइदा यहाँ पुष्टा से यही होता चला रहा है बतला निकिगीच अमारे खुन में शामिल है यह जोट है शाबासवान तुम्हारा खुन मेरे खुन से द्यार करता है और मेरा बेटा तुम्हारी बेटी को चाता है इनकाम का जल्बाव इनके खुन में क्यों शामिल नहीं शाबासखान मेरे पास वक्त बहुत कमें इना खुकी जाशनी मुझने से पहले द्श्मनी की यह रीद आज हमेशा के लिए खत्म कर दो द्श्मनी तो बराबर वालों के साथ की जाती है मैं तो मैं तो तुहरे साथ नहीं हाथ जोड़े खड़ी हूँ मैं हार गई शाबासखाई मैं हार गई क्वेशाशनी ज्च्छुण कर दो जाव जाखशनी कर दो जो जाबासफ्ट मैं ही जैनकनी मैं हाव। हम जाज जाबासफ़ हम हार गए तो फिर तो फिर आओ आएद करें क्यार का ये दिश्ता हमेशा काइन रहेगा आओ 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 आएद करें हम इस देश की सोनी धर्ती को सारी दुहिया के लिए मिसाल बना देंगे आओ आओ आएद करें बुल कर नफरत को प्यार की पहजान बना जिसने अलना करेंगा को इंसान बना बुल कर नफरत को प्यार की पहजान बना